सबसे पहले ये हम 1 कप मैदा लेंगे, ऑल पर्पज फ्लावर लिया है हमने। अब हम इसमें 1 टेबल स्पून और 1/4 कप चीनी ऐड करेंगे। ये हमने बिना पिसी हुई चीनी ली है। अगर आप पिसी हुई चीनी लेते हैं तो आप 1/4 कप ही ऐड करें। हमारे पास अभी पिसी हुई चीनी अवेलेबल नहीं थी तो हमने ये चीनी का यूज किया, क्योंकि हम इसको ग्राइंड करेंगे तो वैसे ही इसका पाउडर बन जाएगा। अब हम इसमें 3 table spoon milk powder add करेंगे। 3 टेबल स्पून यहाँ पे हम मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। अब हम इसमें 3 table spoon cocoa powder add करेंगे। आपको अच्छी कंपनी का कोको पाउडर यहाँ पे यूज करना है। ये हम इसमें 3 टेबल स्पून कोको पाउडर का यूज करेंगे। ये हमारा प्रीमिक्स बहुत ही अच्छा तैयार हो जाएगा। आप इसको 6 से 12 महीने तक इसको स्टोर करके रख सकते हैं। हाफ टी स्पून हम खाने का सोडा यूज करेंगे। हाफ टी स्पून हम बेकिंग पाउडर यूज करेंगे। 1/4 TSP नींबू का सत साइट्रिक एसिड का हम यूज करेंगे, जिससे कि अपना केक एकदम सॉफ्ट बनेगा और एक प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, जिससे कि अपना प्रीमिक्स खराब नहीं होगा। अब हम इन सबको मिक्स करके ग्राइंड कर देंगे अच्छे से। ये इसको हमने अच्छे से पीस लिया है और चीनी भी इसमें अच्छे से पीसा गई है। अब हम इसको छान लेंगे। इसको हमें छानने के बाद ही इसको स्टोर करके रखना है। आप इसको एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं या फिर किसी भी एयर टाइट बॉक्स में आप इसको स्टोर कर सकते हैं। अब इसको हम छान लेंगे। हमने हमारे चैनल पे और भी प्रीमिक्स की रेसिपी अपलोड कर रखी है, तो आप जाके हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। अभी आज हम इस वीडियो में प्रीमिक्स बनाना बता रहे हैं और अगले वीडियो में हम इससे कैसे हम केक बेस बनाएंगे वो हम आपको बताएंगे। तो बहुत ही कम सामग्री से और बहुत ही कम खर्चे में जब आप बाजार से प्रीमिक्स लाते हैं, इससे अच्छा अपना ये घर पे प्रीमिक्स तैयार होगा। तो आप एक बार मेरे कहने पर ये प्रीमिक्स एक बार घर पे ज़रूर से ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है। तो ये हमारा प्रीमिक्स तैयार हो गया है। अब हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे कि हमें इस प्रीमिक्स का कैसे यूज करना है और कैसे इसका स्पॉन्ज अच्छा आएगा। ये देखिए, इस तरह से हमने इसको छान लिया है, तो हमारा ये प्रीमिक्स तैयार हो गया है। हमने और भी हमारे चैनल पर प्रीमिक्स के वीडियो अपलोड कर रखे हैं, तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। ये सारी सामग्री का जो भी सामग्री हमने इसमें यूज करी है वो हम डिस्क्रिप्शन में आपको लिख के बता देंगे, तो आपको आसानी रहेगी।